हेलो गाईस आपका स्वागत है आपके अपने चैनल टॉप सेयर टूडे में आज हम दिस्क्रस करने वाले हैं धनी सर्विस लिम्टेट इसे स्टॉक में देखे तो आज के दिन एक रूपे सतर पैसे की गिरावट देखने को मिल रही है और ये स्टॉक साड़े चार परसेंट से भी उपर की गिरावट दिखाता हुआ नजर आ रहाएगा हम इस वीडियो में ये डिसकस करने वालें कि इस स्टॉक में फ्यूचर में क्या टार्गिट बंत तो ये नजर और हमें इस स्टॉक लोज कहां पर ट्रेड करके चलना चीए जैसा कि आप सब को पता है कि इस स्टॉक में काफी दिनों से एक भारी पात्रा में गिरावट देखने को मिल रही है जिसमें कई निवेसक ऐसे जिनोंने इस स्टॉक को एक उपरी लेवल पर खरीदा है और वहा हुटत है राउन्ट में गिरावट देखने को मिल रही है और यह स्टॉक फोड़ा सा सपोट लेता है उसके बाद में अपर जाकर फिर से स्टॉक में एक गिरावट देखने को मिलती है अगaire हम बआत करें तो लास्ट इवनिंगस्ट जोलों कि 20 जनुवरी में को बना वहां यहां से स्टॉक में लगातार छे दिनों से पिकवाली होती हुए नजर आ रही है तो अगर आपके पास यह स्टॉक है तो आपको एक स्टॉप लोस टेट करना चाहिए जो कि एराउंड तो 22 रुपे जो कि इस स्टॉक का काफी नीचे स्टॉक लोस है उनतिस रुपे चालिस पैसे इस स्टॉक का एक एहम सपोर्ट लेवल निकल के आता है जहां से स्टॉक में दो बार बॉटम बनता हुआ नजर आया है सेम प्राइस पर अगर यहां से स्टॉक में एक रिवर्सल ची तो आपको उपर के सॉट टं टारगेट देखने को मिलेंगे जो कि 35 रुपे और सेकेंड टारगेट 37 रुपे तक के देखने को मिल सकते हैंगे अगर आपके पास यह स्टॉक है तो आपको ठीलोस के रिवर्स के पीड करना चीह है क्योंकि अगर हम देखने तो इस और यह स्टॉक एक महिने में 20% से भी उपर की गिरावट दिखाता हुआ नजरा रहा है जहां पर काफी निवेश्पों को बड़ा नुकसान होता हुआ नजरा रहा है तो अगर आपके पास यह स्टॉक है तो आपको और 29 रुपे का एहम स्टॉक लोस टेट करना चीए और इससे पहले अगर स्टॉक में रिवर्सल देखने को मिलता है तो आपको उपर के टार्गेट 35 रुपे और 37 रुपे तक की देखने को मिलेंगे और इस स्टॉक में फिरस ब्रेक आउट देखने में काफी टाइम लगेग स्टॉक ॉपे ब्रेक रुपे